दोस्तों, बात करने वाले हैं टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी ट्राइडेंट। लगातार उछाल के साथ में ये शेयर इस समय हम लोग को दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि लगभग फोर वीक्स अगर पहले की बात करते हैं तो बाजार के दिग्गज लगातार इस कंपनी के अंदर खरीदारी की राय देते हुए नजर आ रहे थे। यहाँ पे अगर पिछले एक महीने का मोमेंटम देखें तो शेयर के अंदर लगभग तेईस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी इस समय हो चुकी है। अब सबसे बड़ा सवाल इस समय यह निकल के आ रहा है कि क्या शेयर और भी ऊपर के लेवल दिखाता हुआ नजर आने वाला है या वापस से इसके अंदर हम लोग को हल्की फुल्की गिरावट देखने को मिल सकती है। देखिए, लगातार जो है जब ये शेयर मात्र बारह तेरह रुपये के आसपास हुआ करता था तब भी बाजार के दिग्गज इसके अंदर पॉजिटिव थे, और जब ये बीस रुपये के आसपास दिखाई दिया तब भी इसके अंदर पॉजिटिव थे, और अब भी बाजार के दिग्गज इसके अंदर लगातार खरीदारी की राय देते हुए नजर आ रहे। लेकिन देखिए, स्टॉक मार्केट कभी भी ऐसा नहीं है कि आपको लगातार ऊपर की तरफ ही वन साइड कारोबार करता हुआ नजर आता है। बीच बीच में तमाम आपको ऐसे लेवल देखने को मिलते हैं जिसके अंदर उतार चढ़ाव आपको स्टॉक मार्केट में बराबर देखने को मिलते रहते हैं। तो देखिए, इस शेयर के अंदर भी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। इसलिए अगर आप लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं इस कंपनी में खरीदारी करने के लिए तो देखिए नीचे का भी आपको ध्यान में रख के जरूर चलना पड़ेगा। और दोस्तों बताना चाहूँ कि काफ़ी सारे निवेशक इस समय ये जो प्राइस दिखाई दे रहा है लगभग उनतीस रुपये का, तो यहाँ पे आप छोटा प्राइस है, अच्छा खासा अमाउंट लग सकता है और फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं तो आप अपने जो अमाउंट है उसे टुकड़ों में डिवाइड कर दीजिएगा और तैयारी करके चलिएगा कम से कम बीस रुपये तक की। अगर ये शेयर नीचे बीस रुपये तक हम लोग को दिखाई देता है तो वापस से आप इसके अंदर क्वांटिटी ऐड कर सकें। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जिस तरीके से अब तक आपको इस स्टॉक के अंदर चाल देखने को मिली, पिछले एक साल की अगर बात करते हैं तो लगभग दो सौ सैंतालीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। अगर आप नज़रिया रखते हैं लगभग एक से दो साल का तो इस लेवल से भी कई गुना पैसा ये कंपनी करके दे सकती है। अब देखिए दोस्तों, क्या-क्या चेंजेस आपको कंपनी के अंदर देखने को मिलेंगे आगे मैं बताना चाहूँगा। जैसे जैसे स्टॉक का प्राइस हम लोग को ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आएगा, सबसे पहली बात तो यह है कि जो मार्केट वैल्यूएशंस है वो इस कंपनी की बढ़ती हुई चली जाएगी। तो देखिए और भी मजबूती आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिलेगी। ओवरऑल कैश फ्लो हमें जो है कंपनी का लगातार वैसे भी इंप्रूव होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो शेयर है आरओसी और आरओई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी पॉजिटिव चल रही है। आरओसी की बात करते हैं तो पॉजिटिव चल रही है। कीमत कम होने के बावजूद भी ये कंपनी हम लोग को अच्छा खासा डिविडेंड प्रोवाइड कराती है। और साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि आज की डेट में इस कंपनी पर कोई भी कर्जा नहीं है। तो देखिए डेप्ट फ्री कंपनी है और लगातार ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है। अच्छे खास खासे जो है क्वार्टर इसके बीते हैं, जिस तरीके से अभी रिजल्ट अनाउंस हुए थे क्यू वन के, तो अब नज़रें बनाकर चलनी चाहिए आप लोगों को क्यू टू के रिजल्ट के ऊपर। तो देखिए बड़ा एक्शन आपको अब आगे आने वाले रिजल्ट्स में भी देखने को मिल सकता है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से हलचल आपको अभी हाल फिलहाल में देखने को मिल रही है, तो आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि अगर पीयर्स में देखा जाए तो ये कंपनी कौन से नंबर पे आती है। तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि दूसरे नंबर की ये सबसे बड़ी कंपनी है। इससे पहले जो कंपनी हम लोग को दिखाई देती है वो वेल्पसन इंडिया है। अगर मार्केट वैल्यू की बात करते हैं तो लगभग सोलह हज़ार तीन सौ सतहत्तर करोड़ का मार्केट कैप है उस कंपनी का। लेकिन अगर इसके मार्केट कैप की बात करें तो लगभग चौदह चौदह हज़ार नौ सौ बयासी करोड़ का है। और अगर उसका स्टॉक प्राइस देखें तो लगभग एक सौ तिरसठ रुपये के आसपास इस समय कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कम से कम ये शेयर है जिस तरीके से उस कंपनी का मार्केट वैल्यू है और बिजनेस उस कंपनी का चल रहा है, तो इसके अंदर अपार संभावनाएं दिखाई दे रही हैं ऊपर की तरफ। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में कंपनी के Q1 के नतीजे डिक्लेयर हुए थे, तो यहाँ पे क्या है कि जो अगर पिछले तीन चार क्वार्टर उठाकर देखे जाएँ तो कंपनी की ओवरऑल सेल्स जो है बढ़ रही है। यहाँ पे अगर सितंबर 2020 की बात करते हैं तो उसमें कंपनी की जो सेल्स हम लोग को दिखाई दी थी लगभग ग्यारह सौ इकहत्तर करोड़ के आसपास निकल के आई थी। उसके बाद में जो अगला क्वार्टर था उसके अंदर लगभग बारह सौ नब्बे करोड़ के आसपास दिखाई दी, उसके बाद तेरह सौ पचास करोड़ के आसपास निकल के आई और उसके बाद में Q1 के अंदर लगभग चौदह सौ सतहत्तर करोड़ के आसपास सेल्स कंपनी की निकल के आई। तो देखिए सेल्स के अंदर लगातार हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अब अगर बात करें मुनाफे की, तो जो अभी हाल फिलहाल में क्वार्टर बीता है यानी कि Q1, तो Q1 के अंदर जो प्रॉफिट इस कंपनी का निकल के आया था लगभग दो सौ चार करोड़ के आसपास निकल के आया था। और अगर इससे पहला जो क्वार्टर निकल के आया था तो उसके अंदर किस तरीके का एक्शन देखने को मिला, यानी कि Q4 के अंदर जो पिछले साल का था छिहत्तर करोड़ के आसपास कंपनी को मुनाफा देखने को मिला था। तो overall quarter on quarter basis से बड़ी हलचल आपको पहले ही इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुकी है। खाली ऐसा नहीं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आपको तेजी देखने को मिल रही है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ये कंपनी बड़ा धमाका करती हुई नजर आ रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों आपको इस कंपनी के अंदर बने रहने के लिए मजबूर करती हैं। ओवरऑल क्या है कि लगातार ये कंपनी अपना बिजनेस स्ट्रॉन्ग करती हुई नजर आ रही है। अभी जैसे जैसे स्टॉक प्राइस हम लोग को ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आएगा, वैल्यूएशंस कंपनी की बढ़ती हुई नजर आएगी और भी काफ़ी सारी चीज़ें, काफ़ी सारी जो डील है इस कंपनी के अंदर होती हुई नजर आएंगी, जिसका ओवरऑल प्रभाव हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर देखने को मिलेगा। तो देखिए लॉन्ग टर्म के लिए बना रह, रहना चाहते हैं तो बने रहिएगा और सिर्फ नीचे की तैयारी करके चलनी, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। साथ ही मैं दोस्तों कहना चाहूँगा कि अगर आप नए हैं और Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। इंडिया की बेहतरीन कंपनी है और अभी हाल फिलहाल में कंपनी की तरफ से एक ऑफर भी चल रहा है, कंपनी ओपन कर रही फ्री में Demat Account. तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों बताना चाहूँगा कि telegram पर एक चैनल स्टार्ट किया गया है, चाहे तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी उतार चढ़ाव आपको बाजार के अंदर देखने को मिलते हैं, छोटी बड़ी खबरें हैं, कई बार हम लोग उसे छूट जाती हैं तो हम उस पर अपडेट करते रहते हैं, आप चाहें तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.